प्यारे बच्चों, LGR Study paramedical के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। अगर आप भी इस बार paramedical का प्रवेश परीक्षा देने वाले हैं तो आज का यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपको बता दूं कि आज के इस छोटे से वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि कम समय में paramedical का बेहतर से बेहतर तैयारी कैसे करें। तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और मैं आपको गारंटी देता हूं कि अगर आप आज के इस वीडियो में बताए गए टिप्स और ट्रिक का पालन कीजिएगा और जो तरीका आप लोगों को तैयारी का बताया जाएगा उस तरीका का पालन कीजिएगा तो आप लोगों का एडमिशन 100% जो है फिक्स है, क्योंकि बेहतर से बेहतर तैयारी आपका होगा और आप बेहतर से बेहतर मार्क जो है ला पाएंगे। तो कुल मिलाकर वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। paramedical प्रवेश परीक्षा से रिलेटेड बहुत सारा जानकारी आपको मिलेगा और तैयारी से रिलेटेड भी बहुत सारा जानकारी मिलेगा। कौन सा बुक पढ़ना चाहिए, बहुत सारे जानकारी आपको हम देने वाले हैं और साथ ही साथ हम आपको यह भी बताने वाले हैं कि हम यानी कि LGR Study की टीम आपके paramedical प्रवेश परीक्षा के बेहतर तैयारी के लिए क्या करने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं, चीज़ों को ध्यान से सीखने समझने का कोशिश कीजिएगा। हम सबसे पहले प्यारे बच्चों जानेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं paramedical के सिलेबस के बारे में। एक मिनट में हम लोग जान लेते हैं कि क्या-क्या और किस आ, सिस्टम का जो क्वेश्चन है वो आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो यहाँ पर प्यारे बच्चों स्क्रीनशॉट है, ये स्क्रीनशॉट वहाँ से लिया गया है। आपका जो paramedical का एग्जाम लेती है आपको पता होना चाहिए बीसीईसी बोर्ड लेती है और उस बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पर जो आ, नोटिस है उस नोटिस में जो आपका सिलेबस है वहाँ से यह लिया गया है। तो इसमें आप क्लियरली देख सकते हैं कि paramedical का जो आपका प्रवेश परीक्षा होता है उसमें आपका सामान्य विज्ञान, जिसमें आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टोटल इसमें 25 प्रश्न आपको जो है पूछे जाएंगे और 25 प्रश्न जो है वो 125 मार्क का होगा, यानी कि एक क्वेश्चन बराबर यहाँ पर आप देख सकते हैं 5 मार्क, एक क्वेश्चन बराबर 5 मार्क, यानी कि प्रत्येक क्वेश्चन कितने मार्क का हो रहा है, 5 मार्क का हो रहा है। तो आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी से 25 क्वेश्चन देखने को मिलेगा। दूसरा है अंक गणितीय योग्यता, यानी कि मैथमेटिक्स। मैथ में आपको जनरली अंक गणित से ही क्वेश्चन देखने को मिलेगा। 15 क्वेश्चन, कितने क्वेश्चन प्यारे बच्चों, 15 क्वेश्चन आपके एग्जाम में रहेगा और 15 क्वेश्चन के लिए आपको मिलने वाला है टोटल 75 मार्क। कम नहीं है प्यारे बच्चों, बहुत ही ज्यादा है। साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हिंदी, हिंदी में आ, देख सकते हैं कि 15 क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे और 15 में इसके लिए भी आपको 75 मार्क मिलेगा। अंग्रेजी का भी आपको 15 क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसमें 75 मार्क आपको यहाँ पर दिया जाएगा। और सामान्य ज्ञान जो कि सबसे जो है अगर देखा जाए तो सिंपल है, और बहुत ही नॉर्मल यानी कि कम तैयारी करके यहाँ पर आप सामान्य ज्ञान के 20 में से 15-16 क्वेश्चन आप कर, अच्छा कर सकते हैं, क्योंकि ये जो विषय है बहुत ही नॉर्मल यहाँ से क्वेश्चन आता है। और अगर आप हल्का भी तैयारी करते हैं, केवल आप मेरा यूट्यूब जो क्लास चलता है यूट्यूब पर, अगर उसका भी प्रैक्टिस कर लेते हैं पर डे, अगर यूट्यूब क्लास भी आप कर लेते हैं सामान्य ज्ञान के लिए, तो वहां पर आपका 20 में से 20 तो मैं नहीं कहूंगा, लेकिन 20 में से आपका 15-16 क्वेश्चन आराम से क्या हो जाएगा, बन जाएगा। तो इस तरह से आपने देखा कि क्या है भाई साहब, आपका 90 क्वेश्चन टोटल आ रहा है। टोटल मार्क आपको इसके लिए दिखाई दे रहा होगा 450। अब हम आगे बढ़ते हैं और अब बात करेंगे जो है ना एग्जाम पैटर्न के बारे में। एग्जाम पैटर्न के बारे में बात करें तो यहाँ पर आप लोग जो है थोड़ा समझ सकते हैं कि आपका एग्जाम 2 घंटे 15 मिनट का होगा। इसमें 450 मार्क का एग्जाम होगा, ये आपका आपने पहले ही देख लिया। दूसरी बात मैं बता दूं कि आपका जो क्वेश्चन होगा वो ऑब्जेक्टिव टाइप होगा। ऑब्जेक्टिव टाइप मतलब जो आपके क्वेश्चन होंगे, ठीक है, और चार ऑप्शन होंगे। कितने ऑप्शन रहेंगे? चार ऑप्शन। चार में से कोई एक ऑप्शन ही क्या होगा, सही होगा। ए बी सी डी करके आपका क्या होगा, जो आप लोग सभी जानते भी होंगे, इसमें कोई बड़ी बात है नहीं। तो इस तरह का आपका एग्जाम होगा और सारे के सारे 90 प्रश्न प्यारे बच्चों वो आपका ऑब्जेक्टिव ही होगा और प्रत्येक क्वेश्चन 5 मार्क का। प्रत्येक क्वेश्चन कितने मार्क का होगा प्यारे बच्चों? 5 मार्क का होगा। और बात करें तो एग्जाम आपका अभी तक ऑफलाइन ही होता आ रहा है और ज़्यादा से ज़्यादा संभावना है कि ऑफलाइन ही होगा अगर इसमें कोई भी बदलाव किया गया, क्योंकि अब देख रहे हैं कि जनरली सभी एग्जाम को जो है ना ऑनलाइन कर दिया जा रहा है। तो आप लोग चैनल से जुड़े रहिए, आपको इस चैनल पर paramedical के तैयारी से रिलेटेड सारा जानकारी और सारा तैयारी भी करवाया जाएगा। साथ ही साथ आपको यहाँ पर जो है छोटा से छोटा जानकारी न्यूज भी आपको दिया जाएगा ताकि आप एकदम अलर्ट रहे अपने तैयारी को लेकर के। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर इस, इसमें अभी तक तो ऑफलाइन चल रहा, अगर ऑनलाइन होगा तो फिर हम आपको इस चैनल पर क्या कर देंगे, जानकारी दे देंगे। तो यह आपने देखा एग्जाम पैटर्न के बारे में कुछ बातें। लेकिन अब बात करते हैं कि आखिर ये जो यहाँ पर फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी से जो क्वेश्चन ये पूछ रहे हैं, इसका लेवल क्या होगा, इस के सभी सब्जेक्ट के जो क्वेश्चन आएंगे उसका लेवल क्या होगा। देखिए, तो बोर्ड ने तो ऐसे जारी किया कि माध्यमिक लेवल होगा, ये आपके जनरली सामान्य विज्ञान के और सामान्य ज्ञान के, लेकिन याद रखिएगा ऐसी बात नहीं है। फिजिक्स, केमिस्ट्री और जीव विज्ञान का जो आपका लेवल होने वाला है वो 11th 12th होने वाला है। क्या होने वाला है? 11th 12th से आपको यहाँ पर फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी से क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसमें हम बोर्ड की नाकामी कहे या फिर आप मनमानी कहे, एक प्रॉब्लम है कि बोर्ड ने टॉपिक जारी नहीं किया है।
सिलेबस के मामले में कि हम जो फिजिक्स से क्वेश्चन पूछ रहे हैं उसमें से फिजिक्स के किस किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछेंगे, केमिस्ट्री के किस किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछेंगे और बायोलॉजी के किस किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछेंगे, ये बोर्ड ने लिस्ट जारी नहीं किया है। लेकिन आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, उसका भी समाधान मेरे पास है और मैंने उसका भी रिसर्च कर रखा है, तो हम आपको उसके बारे में भी बताएंगे कि आखिर आपको क्या पढ़ना चाहिए और कैसे पढ़ना चाहिए। तो ये आपको वहीं से आने वाला अंक गणित जनरली यहाँ पर देख सकते हैं, वो भी आपके एलेवेंथ ट्वेल्थ लेवल का ही आएगा। आ, जो 80% क्वेश्चन है वो आपके एलेवेंथ ट्वेल्थ लेवल के ही आएंगे, 20% क्वेश्चन हल्का नॉर्मल रहेगा, लेकिन उसका पूछने का तरीका कंपटीशन टाइप होगा, बोर्ड एग्जाम टाइप नहीं होगा, कंपटीशन टाइप होगा, हल्का घुमाएगा, तो उसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना। अगर आप क्लास देखते हैं यूट्यूब पर हमारा, अगर आप क्लास देखते हैं ऐप पर भी साथ साथ क्लास करते हैं तो आपको कोई दिक्कत कभी भी नहीं आएगा। हिंदी अंग्रेजी का बात करें तो इसमें व्याकरण से क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, कुछ क्वेश्चन साहित्य से भी आता है, तो सारा क्वेश्चन और सारा टॉपिक आपको मेरे द्वारा पढ़ाया जाएगा। सामान्य ज्ञान की अगर बात करें जीके का, तो आपको यहाँ पर जो है हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस, कुछ क्वेश्चन इकोनॉमिक्स के आते हैं, करंट अफेयर्स के भी कुछ क्वेश्चन आते हैं, एक क्वेश्चन आपको कंप्यूटर से भी देखने को मिल जाएगा और साथ ही साथ करंट अफेयर्स से तो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो जितने भी टॉपिक है सारे टॉपिक हम आपको बताएंगे कि कैसे पढ़ना और किस तरीका से पढ़ना है। तो ये तो कुछ आपका हाँ मोटा मोटी जानकारी मिला। अब आइए हम अब बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही डिटेल बात करने वाले हैं। सबसे पहला महत्वपूर्ण आपके सामने में चीजें जो है आ रहा है कि भाई साहब तैयारी करने का सही तरीका क्या है। अब हम ये बात करेंगे। दूसरी बात करेंगे, देखिए क्योंकि लाखों बच्चे प्रत्येक साल एग्जाम देते हैं, लेकिन लेकिन प्यारे बच्चों आपको पता होगा कि बहुत कम बच्चे ही पास हो पाते हैं। इसका कारण है सही तरीका का न अपनाना या फिर सही गाइडेंस का ना मिलना। तो आप तरीका समझिएगा कि क्या करना होगा। आपको मैं बुक भी बताऊंगा कि कौन सा बुक आपके लिए बेस्ट रहेगा और हम आपके लिए क्या करेंगे, आपके बेहतर तैयारी के लिए, आपके बेहतर जो है भविष्य के लिए क्या करेंगे वो भी बात करेंगे। तो तैयारी में देखिए तीन काम करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। सबसे पहला, यहाँ पर आपके स्क्रीन पर chapter wise theory plus question करना जरूरी है, आ, तब जाके आपको 100% कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ हम तो अब कर सकते हैं। तो ये काम बहुत ज़रूरी है, लेकिन उसमें भी प्यारे बच्चों बहुत ही ज़्यादा यूट्यूब पर हमने देखा है कि ये प्रॉब्लम चल रहा है, वो भी अकॉर्डिंग टू सिलेबस, सिलेबस के अनुसार ये काम करना, ऐसा नहीं कि कोई भी कुछ भी पढ़ रहे हैं इससे काम नहीं चलेगा। सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको काम करना पड़ेगा, क्या पूछा जा रहा सिलेबस में उसके अनुसार आप पढ़ते हैं तो ठीक है। दूसरी बात है कि आपको कम से कम जो है ना 10 साल आ, में पूछे गए जितने भी क्वेश्चन है, यानी कि 10 साल के प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन आपको कम से कम देखना पड़ेगा और उसका रिवीजन मारना पड़ेगा, तब जाके बेस्ट होगा। क्योंकि अगर आपने 10 साल का प्रीवियस ईयर कर लिया ना तो इससे बहुत फायदा मिलेगा। फिर इसके बारे में एक एक बात करेंगे और आपको रेगुलर टेस्ट देना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। अब आइए हम लोग इस तीनों के बारे में एक एक करके बात करते हैं कि इसके लिए क्या करें, कौन सा बुक से क्या आप कर सकते हैं और कैसे तैयारी कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे प्यारे बच्चों 10 ईयर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के लिए, यानी कि अगर आप 100, देखिए हवा में बात करने से काम नहीं होगी, अगर आप सफलता चाहते हैं, अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको काम करना पड़ेगा, ठीक है। बिना काम किए, बिना मेहनत किए असंभव है प्यारे बच्चों, असंभव है, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप 10 क्वेश्चन पढ़ लेंगे उससे हो जाएगा या 25 क्वेश्चन पढ़ लेंगे उससे हो जाएगा, नहीं होगा। रेगुलर मेहनत करना होगा अब से लेकर पूरे एग्जाम तक, ठीक है, तब जाके आपका होगा। तो सबसे मेन प्रॉब्लम है सिलेबस का, कि सिलेबस क्या है। तो सिलेबस बोर्ड ने तो जारी कर रखा नहीं है कि किस किस टॉपिक से हम आ, क्या करेंगे, क्वेश्चन पूछेंगे। तो यह पता करने के लिए सबसे बेस्ट मेथड क्या है, आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन उठाइए और खुद देखिए कि हाँ किस किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं और किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो इसके लिए 10 सालों का जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है ना वो आपका बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो अब बात उठता है कि सर ये आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लाएंगे कहाँ से, तो बेस्ट बुक जो है, जो सबसे अच्छा माना जाता है, इसमें भी हल्का जो है ना आंसर की प्रॉब्लम है। आंसर की प्रॉब्लम का मतलब क्या है कि आंसर मिस्टेक है इसमें भी। जो इसके लिए अगर आप बुक लेना चाहते हैं प्रीवियस ईयर का बुक, तो आप उपकार का बुक ले सकते हैं। किसका? उपकार का paramedical के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का जो है ना बुक आता है वो ले सकते हैं। और इसमें हल्का प्रॉब्लम है, हमने देखा है, हमने पढ़ा भी है, मेरे पास बुक है। तो आप 100% अगर सही चाहते हैं और अगर आपके पास बुक नहीं है या फिर आप के मार्केट में बुक नहीं मिल रहा है तो इसका भी सोल्यूशन है, आप LGR Study का ये वाला ऐप डाउनलोड कर लीजिए। मेरा जो यह ऐप है paramedical previous year question bank करके, आप प्ले स्टोर पर सर्च कीजिएगा paramedical app LGR study, देख सकते हैं ना, ऐसा करके इंटरफेस आपके सामने आएगा। तो ये यहाँ से आपको बिल्कुल फ्री में पिछले 10 सालों में पूछे गए सारे क्वेश्चन और उसका 100% सही आंसर इस ऐप से जो है मिल जाएगा। आप प्ले स्टोर पर सर्च कीजिएगा क्या चीज, LGR study paramedical app, तो ये वाला जो ऐप आएगा, इस तरह का जो लोगो वाला ऐप आएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा। पचास हजार से अधिक बच्चे डाउनलोड कर रखे हैं। तो यहाँ से आप जो है ना 10 साल के क्वेश्चन प्राप्त कर सकते हैं, उसका 100% सही आंसर मैंने लगा के रखा है।
तो वो देख सकते हैं। दूसरी बात, अगर आपको बुक खरीदना है तो ये बुक भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आ, तो बुक में कुछ पैसे भी लगेंगे और साथ ही साथ अगर उपलब्ध ना हो, कुछ आंसर भी हल्का प्रॉब्लम है तो देख लो अपने हिसाब से, आपको ये बेस्ट लगता है तो ये कर लो, या नहीं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप ये डाउनलोड कर लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। फ्री में ये एक से दो एमबी का, दो या तीन एमबी का ऐप है, तो आपका ज़्यादा स्पेस भी नहीं लेगा। दो तीन एमबी में आपके दस ईयर के जो क्वेश्चन है वो भी आपको पता चल जाएगा कि क्या है कैसे है। और यहाँ से आपको आ, ये पता चलेगा कि हाँ किस किस टॉपिक से क्वेश्चन आ रहा है, कैसा क्वेश्चन आ रहा है। और जहाँ तक बात है तो मैंने उसको किया भी है, दस साल के जो क्वेश्चन उसको मैंने देखा है, उसको प्रैक्टिस किया, और साथ ही साथ बच्चों को हम कई सालों से पढ़ा भी रहे हैं, हज़ारों बच्चे यहाँ से निकलते भी हैं। तो मैं जो तैयारी कराऊंगा टू द पॉइंट कराऊंगा, एकदम आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग कराऊंगा। तो ये आप पहला काम जो है जरूरी है बहुत ज़रा ये करना। दूसरा है रेगुलर टेस्ट। रेगुलर टेस्ट जो है सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण तो आपका चैप्टर वाइज जो भी चीज़ें पढ़ाई करना वो, लेकिन रेगुलर टेस्ट देना क्यों जरूरी? रेगुलर टेस्ट देने से ये होगा कि आप अपने आप को समझ पाएंगे प्रत्येक दिन कि हाँ आज मैंने आ, कितना क्वेश्चन सही किया। और वहाँ से केवल ये टेस्ट नहीं होगा, एक तरह से आपके क्वेश्चन सीखने की भी प्रोसेस होगी, आप वहाँ पर कुछ नया सीखेंगे भी, जो क्वेश्चंस आएंगे उसमें देखेंगे भी। तो टेस्ट के लिए आप लोग जो लोग जो कर लो, आप देख देख सकते हैं कि यूट्यूब पर बहुत सारे चीज़ें जो है चल रही है और बहुत सारे लोग टेस्ट आपको दे देंगे। लेकिन अगर बिल्कुल फ्री में टेस्ट देखना चाहते हैं, बिल्कुल फ्री में, तो आप LGR Study का ये वाला ऐप डाउनलोड कर लीजिए। इस वाले ऐप में आपको paramedical के ऑल सब्जेक्ट का लगभग लगभग डेढ़ सौ है ना, डेढ़ सौ डेढ़ सौ से ज़्यादा टेस्ट बिल्कुल फ्री में मिलेगा। कितना? डेढ़ सौ से ज़्यादा टेस्ट ऑल सब्जेक्ट का बिल्कुल फ्री में आपको यहाँ पर मिलेगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस ऐप का भी लिंक है, वैसे आप लोग सर्च कीजिए LGR Study, देख सकते हैं ना, इसमें सभी सब्जेक्ट का ध्यान रखा गया, सभी तो आपके paramedical के लिए भी इसमें है। तो ये वाला आप डाउनलोड कर लेंगे तो आपको वहाँ पर डेढ़ सौ से प्लस टेस्ट बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा, जहां से आप लोग पर डे पर डे जो है एक दो टेस्ट एक दो टेस्ट करके दीजिएगा, आ, बिल्कुल फ्री है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। तो टेस्ट का यहाँ से आप आ, कर सकते हैं और आपके ऊपर निर्भर है, आप जहाँ से करिए। इसके बाद सबसे जो ज़्यादा महत्वपूर्ण प्यारे बच्चों बचता है, जो सबसे पहले आपको करना है, प्रीवियस ईयर को देखने के बाद सबसे पहला काम जो करना है वो ये करना है, आपको सभी सब्जेक्ट का चैप्टर वाइज आपको जो है थ्योरी देखना है, थ्योरी के बाद उसके क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करने हैं, वो भी टू द पॉइंट सिलेबस के अकॉर्डिंग। इसके लिए आप क्या करेंगे, इसके लिए प्यारे बच्चों आपको हम कोई भी बुक लेने की सलाह नहीं देंगे। बोलिए क्यों सर, बुक लेने की सलाह क्यों नहीं दीजिएगा? क्योंकि देखिए मार्केट में बहुत सारे प्रकार के बुक अवेलेबल है, लेकिन उस बुक में क्या है, बिहार बोर्ड जो ये जो आपके बोर्ड है, मतलब बीसीसी बोर्ड जो है, उसने तो सिलेबस जारी कर रखा नहीं है।
तो सभी बुक हम पांच बुक खरीद रखे हैं अलग अलग कंपनी का। आप भी बुक खरीदेगा तो इस बुक में कुछ और, उस बुक में कुछ और, उस बुक में कुछ और, और अगर सिलेबस के अकॉर्डिंग चीज़ें हैं भी तो सब सब्जेक्ट नहीं है। किसी बुक में हिंदी अच्छा है, किसी बुक में इंग्लिश अच्छा है, किसी में आपका मैथ अच्छा है। तो ये है बहुत ही ज़्यादा समस्या वाली बात। तो आपको चैप्टर वाइज पढ़ाई के लिए, थ्योरी और उसके क्वेश्चंस के प्रैक्टिस के लिए हम कोई भी बुक रिकमेंड नहीं कर रहे हैं। इसके लिए तब सर आप बोलेंगे सर हम करें क्या, तो इसके लिए तो इसके लिए प्यारे बच्चों आपका LGR study paramedical देख सकते हैं। चार पिछले चार वर्षों से बच्चों का जो है ना तैयारी करवा रही है और हजारों बच्चे यहाँ से एडमिशन पा चुके हैं। ये जो चैनल है यूट्यूब चैनल, ये यूट्यूब चैनल से आप पढ़ाई कर सकते हैं, जहां पर आपका एकदम टू द पॉइंट तैयारी होगा, ए टू जेड आप तैयारी कर सकते हैं। देख सकते हैं कि दो लाख उनतीस हज़ार के जो है प्लस जो है बच्चे यहाँ पर ऑलरेडी पढ़ाई कर चुके हैं। तो आप लोग इस चैनल को, जिस चैनल का भी वीडियो देख रहे हैं, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और प्रत्येक दिन यहाँ पर क्लास देखा कीजिए। पिछले जितने भी क्लास हो चुके हैं उसको देखिए। और ये तो ठीक है, यहाँ पर भी आपका अगर करते हैं तैयारी तो यहाँ से भी आपका हो जाएगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं पेड कोर्स करना, पेड कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो देख सकते हैं कि paramedical प्रवेश परीक्षा 2023 के लिए सफलता बैच चल रही है, जिसमें ए टू जेड सब्जेक्ट का chapter wise theory plus question एकदम अकॉर्डिंग टू सिलेबस चल रहा है यहाँ पर, ठीक है। सभी विषय का यहाँ पर आपको बेहतर तैयारी मिल जाएगा, थ्योरी प्लस प्रश्न का, सभी क्लास का और सभी सब्जेक्ट का आपको PDF नोट्स मिलेगा। पिछले वर्षों में पूछे गए क्वेश्चन पूरे आपको कंप्लीट यहाँ पर करवाए जाएंगे, मॉडल सेट का प्रैक्टिस करवाया जाएगा और सफलता की 100% गारंटी अगर आप इस कोर्स में पढ़ते हैं। केवल ज्वाइन कर लेने से नहीं होगा, आपको पढ़ना भी पड़ेगा, तब जाके ये गारंटी, मेरा वाला जो गारंटी है ना 100% वाला, वो काम करेगा। तो ये जो कोर्स है प्यारे बच्चों, ये LGR Study के इस ऐप पर चल रही, जो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा LGR Study, ठीक है, ऐसा वाला लोगो होगा, इसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो आप लोग अगर ये वाला कंप्लीट करना चाहते हैं तो यूट्यूब चैनल पर जितने भी क्लास चलेंगे वहां से भी कर सकते हैं। पेड कोर्स अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, हाँ हम पेड कोर्स का बात करते हैं इसीलिए क्योंकि देखिए यहाँ पर चीज़ें बहुत ही शुद्ध होता है और साफ सुथरा होता है। यूट्यूब पर क्या है, हल्का डिस्टर्बेंस है, मैं मानता हूँ। क्या डिस्टर्बेंस है, अगर आप यूट्यूब पर क्लास करते हैं ठीक है, और करना भी चाहिए क्योंकि बहुत सारे प्रैक्टिस की चीज़ यहाँ पर आपको मिलेंगे भी। पेड कोर्स में आपको शुद्धता ज़्यादा मिलेगी। यहाँ पर अगर यूट्यूब पर क्लास करते हैं नीचे में आप, आपको कॉमेडी वीडियो आ जाता है, ध्यान भटक जाता है, फिल्म आ जाता है, गाना आ जाता है। लेकिन ऐप पर आपके केवल और केवल क्लास ही दिखाई देंगे। तो यहाँ पर आप एकाग्र होकर के, पूरा कंसस होकर के भी क्या कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। वरना आपके ऊपर निर्भर है, अगर आप केवल यूट्यूब भी देखते हैं तो भी आपका हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बातें जो है नहीं है। तो आप लोग जो है इस वीडियो में बताए गए सारे तरीकों का पालन कीजिएगा। और आप अभी से अगर आप अपने मन में ठान रखें कि मुझे एडमिशन चाहिए किसी भी कीमत पर, तो प्यारे बच्चों कम से कम आपको अभी से जो है ना पाँच घंटे सेल्फ स्टडी करना बहुत ज़रूरी है। पाँच घंटा सेल्फ स्टडी नहीं करते हैं ना कम से कम, तो प्यारे बच्चों आपका सीट कोई दूसरा ले जाएगा और फिर लाखों बच्चों की तरह आपका एडमिशन इस बार नहीं होगा, ठीक है। ये करवा है लेकिन सच है। अगर आप मेहनत नहीं करते हैं तो कोई कुछ आपको मिलने वाला नहीं है। तो सेल्फ स्टडी के लिए पाँच घंटे तैयार कर कीजिए और यूट्यूब पर क्लास दो तीन घंटे के पर डे आपको होने वाला है, तो आप यूट्यूब का क्लास कीजिए। ऐप ज्वाइन ऐप पर क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो ऐप पर क्लास ज्वाइन कर लीजिए। इस वाले ऐप पर जो है आपका ये पेड कोर्स चल रहा है, तो वहाँ से सारे चीज़ आप देख सकते हैं। कोई भी जानकारी के लिए आप लोग इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। तो हम आशा करते हैं कि चीज़ें आपको समझ में आया होगा। अगर चीज़ें समझ में आया हो तो चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए और इस तरह के जो वीडियो जितने भी आएंगे उसको देखा कीजिए। चैनल पर सारे चीज़ आपके लिए ही बनाए गए हैं। तो मिलते फिर हम लोग आपसे क्लास में, और अब आपको हमारा क्लास भी जो है चैनल पर देखने को मिलेगा। तो आप लोग बेहतर से बेहतर तैयारी कीजिए। Good bye, take care.